नमस्कार दोस्तों मैं हूँ दिलिप और आप मुझसे मेरे यूट्यूब चैनल सीनिक सत्पुड़ा पर जुड़े हुए हैं सत्पुड़ा के मश्हूर धाबे ये जो सिरीज है उसमें अगला धाबा कवर करने के लिए हम लोग मठकुली जा रहे हैं फिलहाल मैं चिंदवाडा होशंगाबाद रोड़ पर कहीं बीच में मौझूद हूँ और ये जो इलाका है ये टाइगर रिजर्व में आता है पराजिया से मठकुली जाने के रास्ते पर कमाल के नजारे मिलते हैं हम जैसे जैसे आगे बढ़ते जाते हैं लगता है कि मानो जन्नत के दर्वाजे खुलते जा रहे हो दूर तक फैले हुए जंगल पर चड़ा हरा रंग और सब्ज पहाड आंखों को बड़ा सुकून देते हैं मन तो करता ही नहीं कि यहां से आगे बढ़ें लेकिन पहले से तैकियो हुए काम मन को मारने पर मजबूर कर देते हैं मट कुली है तो एक छोटा सा कजबा लेकिन सत्पुड़ा के सबसे मश्यूर टूरिस्ट प्लेस पच्मड़ी के लिए यहीं से जाना होता है इसी एहम और मसरूफ तिराही पर मौजूद है मान अर्मदा ढ़ाबा बसे तो आसपास और भी करीड़ाबे या रेस्टोरेंट्स बने हुए हैं लेकिन इस जाबे पर मिलने वाली और अपनी तरह कि एक खास रोटी का पुराना स्वाद मुझे यहां तक खीच लाया है तिकड़ के लिए तो एंसा है वाईसाब जो व्यक्ति एक बार खालेगा तो वो दो बार जब भी यहां से निखलेगा तो वो टिकड़ ही पसंद करेगा क्योंकि नेचुल्टी आज के समय में नेचुल्टी मिलने ही पाती लोगों के लिए और वह सबसे बड़ी बात है कि सामने बनता है सामने बनता दिखता है व्यक्ति के लिए कि इसमें कोई दोकदड़ी बात नहीं होती है उसमें जहलकती है कि नेचुल्टी और बिलकुल द सवाक है और उसके बाद देशी इसटाल आदि वासी जो लोग ठेकड़ हास से बनाया करते थे वो आदिवासियों के हास से हमने वह पेटन हिया हुआ है उसको हम लोग सब्स्क्र het करते हैं वह हम लोग त्यार करते हैं benefit सबसाइश छी आधि आप पालगे हैं यह मोटा होता है इसको सिक्रेमें बहुत समय लगता इसकी प्रसेष थोड़ी 10-15 मिट की रहती है लेकिन यह बहुत पाचा होता कि किसी प्रकार का मतलब डाई जैसन में गड़बन नहीं करता और आपको हेवी भोजन नहीं होता ये कि जब आप तिकड की इतनी तारीफ सुन ही चुके हैं तो फिर ये भी देख लीजे की से बना अब कैसे हैं जो आप रोटी मनावत दिना अब तोर पाई से लगवड़त तीक नाब यह अपका टिक्टर तयार हुआ है इसको बराबर रखना है नोटा भी नहीं चाहिए पत्ला भी नहीं होना चाहिए चारों तर्फ सेम कोशिश करते हैं अब आपने इसको सेखने के लिए कावामाट यह पटा हुआ है अपने इस ली यूज करते हैं तक है अपने हाथ में अब जब तक यह कंप्रेट सिखने जादा तब तक आप उसको फलेट में सकते हैं तब एक तरफ प्रेट सिखने जाए अब तब आप तक यह मोटा होता है इसको सिखने में टाइम एक अब यह कंप्लीट सिखने अब आप इसको पलट सब्सक्राइब इसमें टाइमिंग लगता है तो यह मोटा वोने के वज़े से अंदर तर उसको पकने के लिए इसको आपी तेर तर परमें में तकना पड़ता है और अब दोस्ट अबगिर शदोने के उन्या के लिए किया अब जगादा सुट्टी किया अब आप दूप आप जाप्यों शब दूटूब आपादाएग् इसका को वज़ी आप आप बारी दोस्ता है कर फो करने केना के वाना टुछ याना टुछ खिर टूङ। इसी खास रोटी या कहें कि तिकड़ का स्वाद दूर दूर के भोजन प्रेमियों को यहां तक खींच लाता है इसकी महकते लज़्ज़त और सुन्धापन ऐसा है कि जिस किसी ने इसे एक दफ़ा चक लिया वो बार बार इसका जाइका लेने आ पहुंचता है सिर्फ तिकड़ ही नहीं इस धाबे पर बनने वाली सबजीयों के भी अपने शैदाई है चाहे पहली दफ़ा आए हुए लोग हो या बार बार यहां आने वाले वेज खाने के सारे शौकी इन नर्मदा धाबे के मुरीद है फर्स्ट टाइम हमने विजिर किया इस रस्टोरेंट बार पहली बार में हमको खाने बहुत मज़ा आया टेस्ट भी अच्छा था और फ्रेशनेस लगा हमको अगर बाहर भी आप घर जैसा खाना पसंद करते हैं तो इससे बेस्ट ढाब आपको कहीं भी नहीं मिल सकता है एकदम घर जैसी क्वालिटी है बिलकुल फ्रेश खाना है कोई भी पंच्वणी आना चाहता है तो बजट में बहुत ही अच्छा खाना मिलेगा यहां पर ज्यादा कर सेव टमाटर तो काफी अच्छा है किसी भी घराग को जो डिस लगाते हैं जब तक वो ब्यक्ति संतोस्ट नहीं हो जाता है तब तक हम उसको पहले हम लोग पहले पूस्ते हैं कि हमने आपको भोजन दिया जो टेस दिया वो कैसा है अगर वो किसी चीव में बाइचांस किसी में अगर कोई मिस्टेक निगल जाती तो हम उसको चेंज करके और उसका हम पैसा नहीं लेते हैं उसके बाले हम दूसी चीज उनको दे देते हैं हमारे गिराग के संतोस्टी ही हमारा सबसे बड़ी लगन मेहनत है तिकड के तैयार होते ही मुझे और मेरी टीम को भूख लगाई थी लेकिन हमें अभी थोड़ा और इंतजार करना था क्योंकि खलस हमारे लिए तैयार हो रही थी एक वेरी वेरी स्पेशल डिश जसका मैंने इससे पहले सर्प नाम ही सुना था चखा कभी भी नहीं कर अब उसका थाउ थी नहीं जस पूँ तकर हो नहीं हैं लेकिन आपी मुझे कर दोगए लाई तैयार है Kaiser तोहारे टीम थेवे हैं और रहाईने को भी आप्रावाई तैयार मेरा चाह तो पहाई पहाई जसा पहाई यिज़ में करें प्रोट नियू प्रोट करना है लुट है लुटनों करें फ्रीजर करें Lazio करूंडर के लादा एंट नच्utanे नचल, नचल, तराइब, यšत система कर दो खाक ही दुरीजी है भाद कीनिवाद प्रिख सोग्सूआ कर दो अजया, आप दोगदा है, आप याम, आप साथ, आप बादyगा करी गहां। अजरी लिफटेंस पसी खेपने दोग टूहरा मोरें साथ हुआए मैं और एकन अऑना स्वारा हुआ है अजरी तर सक्राप्ड़ है झारी प्रड़ खेपने कम पना खोगल झारी खेपने कम मुझे खिर पके लिए टो कर दोगजया सजा धजा पनीर रजियाला और बटर में लिपटा तिकड़ सामने देखते ही मुह में पानी भराया था भूक जो कि पहले से ही जोरों पर थी अब मेरी परदाश्ट के बाहर हो चली थी मैंने जट से खाना अपनी प्लेट में डालना शुरू कर दिया दोस्तों यह जो है यह है पनीर रजियाली मैंने पहले सिर्फ इसका नाम सुना था टेस्ट अभी तक किया नहीं यह से कभी और मैं यह जब नर्मदा ढ़ा आया तो मेरा वेज घाने का कुछ मन था और जब मुझे बताया गया कि यहां का स्पेशल जो है वह पनीर रजियाली ह तो अभी मैं से टेस्ट करूंगा और साथ में जो यहां पर सबसे पॉपुलर है तिककड इस पूरे एरिया में अगर आपको तिककड खाना है तो यह जो नर्मदा ढ़ाबा यहां पर आपको एक तम देसी अंदाज में तिककड दिया जाएगा तर अशल यह आदिवासियों का पुराना खाना है मोटा अनाज होता एक तरह गा ग्यहों को मोटा पिसा जाता है और काफी लंबी प्रोसस होती है एक तिककड बनाने में 10-15 मिट कम से कम लगते हैं सेखने में बहुत टाइम लगता है और आटा जो है उसे गोत के रखा जाता है तो इसे हम टेस्ट करते ह अपर ईक है आटा कितना मूठा तेक्स्चर आटा मूटा is परत आटा एक कुरकुरी अगदम पुरा है थोड़ा हाड है और अंदर एकदम नरम इसका तेक्स्चर आप देख सकते हैं कितना मोटा है मान के चलिए एक जो चापाती हम खाते है यह उससे चार या पाच गुना ज्यादा है चार या पाच चापाती को मिलकर एक तिकड़ बनता है और खाने में काफी क्रेंची वेज खाने के लिए जाए जावे को जाना पहचाना जाता है जब आप यहाँ कर तेश्क कहींगे सबिट्स को चाने जब आप पया पहां कर तेश्क करने गिस को जानेंगे बहुत कर घु का स्वाद आ रहा है पनीर का उससे चार जो मसाले हैं है अमेजिंग और सबसे अच् पनीर रगी याली बहुत बड़ी है अब जब भी हाँ पचमडी के तरफ तो इस जगा को रुक कर तो यह दो चीज़े ज़रू ट्राइचार इस पहले तिक्कड तो आपको कहीं मिलने नहीं वाला और मैं दो साल पहले यहां पर आया था शूट के लिए अप्ता मैं ने पहली बार यह तेस्ट किया था मुझे बताया गया था कि खाना चीज़ तो यह मुझे बहुत याद था कि मुझे आके ज़रे खाना ए है तुमेंजिंग और पनीर ने के साथ तो यह बहुत बड़ी है है प्रुटा नहां झाल